अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक एक बहुत ही अहम टॉपिक है, बच्चों की तरबियत के हवाले से, पेरेंट्स की गाइडेंस के हवाले से, क्योंकि पाकिस्तान में छोटे बच्चों में Psychological Problems अलार्मिंग हद तक बढ़ चुके हैं। और इसके लिए हमने मदऊ किया है Dr. Maliha Latif को, जो कि एक क्लिनिकल एंड ऑक्यूपेशनल साइकोलॉजिस्ट हैं। आज हम उनसे इस बहुत ही अहम टॉपिक पे बहुत सारी बातें करेंगे। डॉक्टर मलीहा, बहुत सी दफ़ा बचपने में, मैंने अपने बचपने में भी देखा है कि बच्चे जो है ना वो बहुत शैतान होते हैं, ठीक है, और उनको माँ बाप बहुत अप्रिशिएट भी करते हैं, और जब वो बिल्कुल ही यानी कि छत से और सीढ़ियों से छलांग लगा के हाथ पाँव तोड़ देते हैं तो फिर कहते हैं कि भाई नज़र लग गई इस बच्चे के ऊपर, ठीक है। अब वक्त के साथ साथ इन तमाम इंडिकेशंस को लोगों को डॉक्टर्स के हवाले से, तालीम के हवाले से पता चला कि ये कोई इतनी अच्छी चीज़ नहीं है, या तो उसको नाम देने शुरू कर दिए। तो इस तरह की एक्टिविटीज़ की डायग्नोसिस होने लग गई और फिर ये हुआ कि जी डॉक्टर को दिखाना है, ठीक है। अब जब डॉक्टर को दिखाने के बाद आई तो किसको दिखाएं, तो साइकेट्रिस्ट को दिखाना है। तो फिर ये होता था कि बच्चा पागल नहीं है, साइकेट्रिस्ट को क्यों दिखाएं, ठीक हो जाएगा। थोड़ा सा मुझे आप ये एक्सप्लेन कर दें कि पहले इन तमाम चीज़ों की को जब माँ बाप चेक करते थे या नोट करते थे तो उस, उनका रिएक्शन क्या होता था, और अब बच्चे जो हैं यानी the newer generation, why they are so concerned और आर दे ओवर कंसर्न्ड?
अच्छा, इस तरह है कि you are right, things have changed and they are changing and I am glad that they are changing because for बहुत लंबे अरसे के लिए यही एक ट्रेंड था कि चोट लग गई या गिर गए, बच्चा शरारती है, बच्चा ज़हीन बहुत है, या नज़र लग गई वाला कॉन्सेप्ट वाज वेरी कॉमन। उसमें अब लोगों को ये अवेयरनेस आ गई है, दो बातें हो रही हैं। एक तो ये कि प्रॉब्लम वैसे ही बढ़ गया है, इट्स एट अ राइज़। ये जो बच्चे हैं इस किस्म के, जो आप शरारती बच्चे कह रहे हैं जो भी, वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, इतना हद तक बढ़ गया है कि वो प्रॉब्लम्स उनकी school एक्टिविटीज़ में, स्टडीज़ में भी दिख रही हैं, which is alarming for parents कि वो इस चीज़ पे एक्शन लेना शुरू हो गए हैं। दूसरा ये हुआ है कि एक अवेयरनेस भी आई है ओवर द ईयर्स कि उस टाइम वो शरारती या कुछ भी कह के कह देते थे कि ये बच्चा शरारती है या इस तरह से।
इस कंडीशन को जो हम I am a clinical psychologist और जिस तरह हम लोग इसको एक्सप्लेन करते हैं, आ, हमारी टर्म में ये आ जाती है ADHD की कैटेगरी की चीज़, यानी attention deficit hyper activity disorder. अब जब बच्चा कहते हैं कि बच्चा बड़ा ज़हीन है, बड़ा तेज़ है, बहुत हाइपर है, वो हाइपर हाइपर पेरेंट्स नहीं बोलते, बट वो ये कहते हैं कि जी बड़ा ही ज़हीन है, ये हर वक्त फिरता रहता है, फिरता रहता है, चलता रहता है, हर वक्त इसके जहन में कोई बात होती है, कुछ ना कुछ बात निकाल के ले आता है। और लेकिन वो एक हाइपर एक्टिविटी के ज़ुमरे में आता है, बिकॉज़ वही बच्चा जब पढ़ने के लिए बैठता है, भले वो प्ले ग्रुप में हो या नर्सरी में, वो एक सस्टेन्ड अटेंशन से काम ही नहीं कर पाता। नंबर वन, फोकस नहीं कर पाता, कांस्टेंट रिमाइंडर्स चाहिए होते हैं। सेकेंडली, वो बच्चा school जाता है, दो हफ्ते में school वाले कहते हैं ये तो आप इसको ट्रेन करके लाएं, ऑन सीट बिहेवियर ही नहीं है, तो वो कहते हैं तो शरारती है, हमने तो घर में मना ही कभी नहीं किया। तो इस किस्म की चीज़ें हैं कि बच्चा वो जो एक हाइपर बच्चा इम्पल्सिव है या बेचैन बच्चा आप कह लें, वो बैठ के तवज्जो के साथ काम नहीं कर सकता।
Is this genetic?
Majorly majorly it's genetic, sixty to sixty five percent genetics है, बट देन इसमें बहुत मेजर रोल आपकी इन्वायरमेंटल लर्निंग, घर की तरबियत, कि अगर एक बच्चा शरारती है और जेनेटिकली भी कोई टेंडेंसीज आ गई हैं, सो अल्लाह ने इतना गुंजाइश रखी है कि हम उसको शेप अप कर सकते हैं। तो अगर पेरेंट्स, स्पेशली हमारी मदर्स, अगर इस चीज़ को डिसिप्लिन करेंगी, घर के रूल्स को थोड़ा सा रखेंगी, I am not asking for कि बहुत रिजिड रूल्स बना लें, but right and wrong, dos and don'ts का पता हो कि अगर एक बच्चा शरारती है और बाकी बहन भाइयों को मारते जा रहा है, मार वो तो ये तो शरारती है, कोई बात नहीं, ज़हीन है, बड़ा मारने दो, तो वो चीज़ बहुत आगे तक जाती है, प्रॉब्लम्स उसके बहुत लंबे चलते हैं।
तो सॉरी जी जी।
इसमें जी हाँ नहीं, थोड़ा सा इसमें एक कहूँगी कि एनवायरमेंटल फैक्टर्स भी हैं, इसमें आपके food एपेटाइट का भी बहुत रोल है। प्रोसेस्ड food जो आजकल बहुत ज़्यादा है और पेरेंट्स थोड़ी जान छुड़ाने के लिए कहते हैं खा लो, कोला ड्रिंक्स, चॉकलेट्स, माइलो, सब anything to do with this मीठा, ये चीज़ों को, ये जो चीज़ें हैं ना, ये इसको एग्रीवेट करती हैं। आप इन चीज़ों को कंट्रोल कर लेते हैं तो हाइपर एक्टिविटी काफ़ी हद तक despite having it because of genetics subside करती है। एंड एडिशनली स्क्रीन टाइम।
हाँ, तो जब बच्चे छोटे होते हैं तो पेरेंट्स जो हैं वो क्या आइडेंटिफाई करें, किस तरह उनको पता चलेगा कि कहीं गड़बड़ हो रही है? चलो वो वक्त तो चला गया ना कि वो शैतान है, ठीक है, लेकिन अब शैतानी जो है वो एक ऐसे लेवल पर आ गई है जो कि परेशान कुन है।
हाँ हाँ
तो पेरेंट्स उनको किस टाइम पर यानी कि डिटेक्ट कर सकते हैं या नोट कर सकते हैं और फिर उसके लिए वो क्या करें?
राइट। अच्छा, उसमें एक चीज़ है। जैसे ये प्रॉब्लम्स जिनकी हम बात कर रहे हैं ना, ये six months to a year identify हो जाती हैं, हो जाती हैं एक्चुअली।
रियली?
पेरेंट्स वर कंसर्न, वो देखेंगे आके, कुछ पेरेंट्स बताते हैं, क्योंकि it's been twenty eight years, तो पेरेंट्स की जो मेरे पास कंटेंट है ना, आई थिंक किसी भी रिसर्च पेपर से ज़्यादा ऑथेंटिक है, बिकॉज फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस। तो वो कहते हैं बच्चा शुरू से ही हर दिन बेड से गिरता था, छोटा सा था, क्रॉलिंग वॉकिंग नहीं थी, रोल होता था होता था, इतनी एनर्जी थी, गिर जाता था। हम कहीं छोड़ के जाते थे, चलते चलते स्टेयर से चला जाता था। सो अर्ली इंडिकेटर्स तो इतनी जल्दी स्टार्ट हो जाते हैं। फिर जब वो बच्चे आगे बड़े होते हैं, उनके अंदर फिर इसी टाइप की टेंडेंसीज और होती हैं, रेस्टलेसनेस है, बैठ के काम नहीं करना, खाना बैठ के नहीं खाना, खुद से नहीं खाना। और मदर्स का रोल आ जाता है कि अगर वो खाना नहीं खाता, स्क्रीन लगा दी, जो कि आजकल का बहुत मेजर प्रॉब्लम है। स्क्रीन लगा के, क्योंकि हम तो कुछ नहीं कर सकते, जब तक स्क्रीन नहीं होगी हम खाएंगे नहीं। आप स्क्रीन रिमूव करो और देखो बिहेवियर कितना एग्रेवेट करेगा। तो वो अपनी आप हम जान छुड़ाने के लिए इस टाइप की चीज़ें यूज़ नहीं कर सकते। सो आप उसको फेस करो, आ, उसको थोड़ा सा डीपली ऑब्ज़र्व करें फॉर आई थिंक अगर आप एक महीना, दो महीने, तीन महीने भी आप उसको देखते रहें, बिहेवियर किस तरह का है, सेटल हो रहा है कि नहीं हो रहा, बच्चे को गेम्स में डालें, फिज़िकल एक्टिविटी में डालें। येट इफ़ यू फील के बच्चे के अंदर वो कांस्टेंट ऑन द गो वाली एनर्जी ख़त्म नहीं हो रही है, सो उसको आप ऑब्ज़र्व करेंगे। अगर अब मैं बात करें दो ढाई तीन साल के बच्चे की, कि उसकी आप अच्छा, जब ऐसे मसले होते हैं ना तो एसोसिएटेड और प्रॉब्लम्स भी होते हैं। फाइन मोटर स्किल्स, आपकी कलरिंग, पेंसिल होल्ड, इस पर भी प्रॉब्लम आ रहा होता है। आपका एकेडमिक्स में फोकस नहीं होता, आप फिजिटिंग करते रहोगे, हिलते रहोगे, आप यहाँ से पकड़ लोगे टांग हिलना शुरू हो जाती है, टांग पकड़ लोगे बच्चा बोलना शुरू कर देता है। सो वो एनर्जी का फ्लो इतना ज़्यादा होता है जो कि एक आम नॉर्मल से हट के लगता है। सो अगर family में और बच्चे आप देख सकते हो कि मेरा बड़ा बच्चा तो ऐसे नहीं करता था, बहन का बच्चा, फ्रेंड्स के बच्चे, उस एज ग्रुप से आप थोड़ा कंपेयर करें, ठीक है, कि क्या है। देन टॉक अबाउट, सबसे पहले जो बच्चों में आ जाते हैं उनकी पीड्स आ जाते हैं। अनफॉर्चुनेटली पीड्स भी इस चीज़ को हमारे यहाँ भी इग्नोर करते हैं। They very few, they very few जो इस चीज़ को एक्नॉलेज करते हैं कि कोई प्रॉब्लम है एंड इसको आप कहीं कंसर्न पर्सन को दिखाएं। कंसर्न पर्सन इमीडिएटली जो है ना कोई साइकोलॉजिस्ट होगा या एजुकेशनिस्ट होंगे, वो आइडेंटिफाई करेंगे कि ये चीज़ें थोड़ी सी नॉर्मल से हट के ऑड डोमेन में जा रही हैं। वो क्या चीज़ें हो सकती हैं? आपका खाना पीना, आपकी स्लीप कम होएगी, आप जल्दी उठ जाते हो, मिडल ऑफ नाइट उठ के आप घूमते रहते हो दो तीन घंटे, आप सो नहीं सकते, सोते हो तो स्लीप डिस्टर्बेंस आपकी ज़्यादा चलती है, आप आपको चोटें ज़्यादा लगती हैं, आप गिरते ज़्यादा हो, क्लमजीनेस ज़्यादा हो रही होती है। फिर देन एकेडमिकली तो बहुत प्रॉब्लम्स आते हैं।
तो उसका रिवर्स भी हो सकता है कि वो बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट हो।
या वो इससे अलग चीज़ है?
नहीं नहीं नहीं, इसमें दोनों कंडीशंस हैं। बच्चा बहुत इंटेलिजेंट भी हो सकता है and with ADHD, so these are two different things. And बच्चे जो ADHD है ना, ये एक ब्रेन की आपका न्यूरोलॉजिकल कंडीशन है, इसके साथ ही बच्चा पैदा होता है, इसमें किसी का कोई फॉल्ट नहीं है, पेरेंट का, गायनाकोलॉजिस्ट का या किसी का भी नहीं। जेनेटिकली जो रोल प्ले होना था या ड्यूरिंग प्रेगनेंसी कोई फैक्टर्स थे जिसकी वजह से कोई कंडीशंस हो गई। अब the moment he was born he has had this wiring हो गई ब्रेन की, ठीक है। अब जब वो आ गए, so ADHD, hyper activity, restlessness, focus concentration ना होना is one condition, high IQ, low IQ is another condition. So correlation अगर हम देखें तो मोस्टली ऐसा है यूजुअली के जो ADHD बच्चे हैं वो एवरेज या अबव एवरेज IQ होता है।
But it is
They are usually most of the times they are intelligent.
हम तो बहुत खुशी खुशी फिर ये कहते हैं भाई हमारा बच्चा तो इतना इंटेलिजेंट है, क्लास में फर्स्ट आ रहा है।
हाँ।
इस टाइम इस पोजीशन के ऊपर जो घर के दूसरे बच्चे होते हैं वो बच्चे जो हैं वो उसको नेगेटिविटी के साथ लेते हैं।
हम्म।
सो गुड parenting जो होगी वो वो किस तरह से करे, वो भी तो मतलब प्यार आता है ना, अच्छा बच्चा पढ़ के आता है और एक बच्चा जो है वो नहीं पढ़ पा रहा, तो उसको फिर पेरेंट्स किस तरह से टैकल करें या हैंडल करें?
हम्म हम्म। पेरेंट्स के लिए बहुत टेक्निकल टेक्निकली चैलेंजिंग हो जाता है। अब वहाँ मैं नहीं कहूँगी कि आपको कोई बड़ी हाई डिग्रीज चाहिए पेरेंट्स को, एक बहुत सीधा एवरेज पेरेंट पढ़ा पढ़ा लिखा है या नहीं भी है, ये आपकी अपनी कॉमन सेंस या आपकी इंटेलिजेंस अपनी विजडम की बात है कि आप उसको कैसे कर रहे हो। So first thing I will advise my parents के बच्चों का कंपैरिजन ना करें कि देखो भाई तो इतनी जल्दी लिख लेता है, तुमसे काम नहीं किया जाता, उसकी राइटिंग देखो कितनी अच्छी है, उसको तो स्टार मिल गया, वो तो गेम्स में मेडल ले आया, तुमसे किसी काम के नहीं, बस शरारतें किया करो, तुम चीज़ें तोड़ने के काबिल हो, तुमसे तो और कोई काम होता नहीं। अब जैसे मैंने भी बताया कि एक कंडीशन है जो कि बाय बर्थ आ गई, ठीक है, नेचुरली उसके अंदर है। ऑन टॉप ऑफ that वो बच्चे का बिहेवियर या हाइपर एक्टिविटी या बेचैनी की इम्पल्स उसके कंट्रोल में ही नहीं है, और माँ से उसको सुनने को मिल रहा है कि वो भी अच्छा है, वो भी अच्छा है, तू है ही ख़राब। सो बच्चे बहुत, वो तो रिलेट तो नहीं कर सकते, हाँ, बट सेंसिटिव होते हैं ना, ये इमोशनल डेंट पड़ता है।
सेंसिटिव, हाँ।
parenting पे जो parenting है उसमें, अच्छा एक और चीज़ जो बहुत डेंजरस, एक तो इमोशनली डेंट है, दूसरा मारपीट। जब माएँ फ्रस्ट्रेट हो जाती हैं कि उसने भी कर लिया, बहन ने भी कर लिया, तुमसे क्यों नहीं होता, तुम वही ख़राब ताड़ ताड़ लगाई जाए लगाई जाए, बड़ी ब्रूटली बच्चों को मार पड़ती है। आ, मार से फिज़िकल हर्ट हो रहा है, बट जो आपके वर्ड्स हैं वो आपको इमोशनल पेन देते हैं, और वो एंड That stays with you for the entire life. वो प्रिंट हो जाता है ब्रेन पे, वो इमोशनल डेंट, वो आगे उसकी जनरेशन्स में भी वही चीज़ें जाती हैं।
तो ये भी होता है कि माएँ जो होती हैं वो बच्चों को डराती हैं ना कि अच्छा रुको, आएगा ना तुम्हारा बाप तो फिर मैं तुम्हें बताती हूँ, और बाप को वो विलन बना देते हैं।
हम्म विलन बन जाते हैं।
दैट इज़ ऑल्सो रॉन्ग, क्योंकि कम्युनिकेशन जो है बच्चों के साथ वो कितनी इम्पोर्टेंट होती है।
हाँ, that's wrong. I think communication is the core of everything. बच्चे की तरबियत में असल मेजर चीज़ ही कम्युनिकेशन है। सो, अक्सर ऐसा होता है कि घर में अगर मदर्स अपने किसी वजह से, कुछ रिलेशनशिप्स की वजह से डिस्टर्ब्ड हैं, कोई उनके इन लॉज के मसले चल रहे हैं, तो वो बच्चे पे बहुत स्केप गोट होता है, बच्चों पे बहुत मर्तबा वो बात निकलती है। उसमें उसमें भी बच्चे कनेक्ट नहीं कर सकते, रिलेट नहीं कर सकते कि मदर के मूड्स की अपनी कहाँ जा रही हैं। फादर्स को ये बनाना कि अब बाप को आने तो मैं तुम्हें बताऊंगी। बाप आता है काम किए हुए, सारे दिन के थके हुए, उनको जब पता चलता है या दो काम करते हैं, या वो बच्चे को बहुत मारेंगे आते ही कि माँ को तुमने तंग किया ये ये, या वो एक्स्ट्रा कॉम्पनसेट करके प्यार करेंगे, तुम्हारी माँ तो है ही विलन। ये दोनों चीज़ें हो रही होती हैं। सो फादर्स का बहुत है, डेफिनेटली बहुत रोल है, पर पूरा दिन तो बच्चा माँ के साथ है। मैंने बहुत जगह देखा है, पढ़ा कि बच्चे की ना पहली जो तरबियत गाह है ना वो उसकी माँ है, माँ की गोद है। सो माँ वर्किंग भी है ना तो भी कहीं ना कहीं वो चीज़ माँ को ही देनी पड़ रही होती है। फादर्स का रोल है डेफिनेटली, वो भी है। पेरेंट्स को एक तो एक पेज पे होना ज़रूरी है कि अगर एक डिसिप्लिन दिया है, ये नहीं कि माँ ने पूरे दिन डिसिप्लिन किया है कि तुमने कोक नहीं पीनी या काम करोगे तो खेलने के लिए जाओगे, बाप आके कहता है नहीं नहीं मेरा बेटा मेरा चंदा, कोई बात नहीं कोक भी दे दो, बाहर जाने भी दो।
या ग्रैंड पेरेंट्स कहते हैं ना कि अच्छा छोड़ो,
ग्रैंड पेरेंट्स तो बहुत कहते हैं ना, जो चार लोग हैं ना, ये नाना नानी दादा दादी, ये ये चार जो है ना, ये ये upbringing में बड़े मुझे बड़े विलन लगते हैं चार लोग, उनका बहुत अनकंडीशनल प्यार होता है।
चाहे मैं आपकी तरफ नहीं देख रही।
<laughs> सो, बहुत अनकंडीशनल प्यार है, बहुत अच्छा, लेकिन ऐसी जगह जहाँ जेन्युइनली प्रॉब्लम है और हमें डिसिप्लिन करना है बिहेवियर को, वहाँ फिर फर्म होना पड़ता है। आ, वो लाड प्यार ज़रूर करें, बट वो लाड प्यार जो है ना वो आ, ऐसा हो कि जो बच्चे के काम आए आगे जाके, उसकी शख्सियत, उसकी तरबियत की बेहतरी हो उसके अंदर।
तो फिर हम जब घर से निकलते हैं तो बच्चों को स्कूलों में डाल देते हैं।
हाँ।
अब तो बच्चे पैदा होने से पहले ही school में नाम लिखवा दिए जाते हैं। तो कम्स दिस वेरी इंपॉर्टेंट दौर उन बच्चों की ज़िंदगी में जहाँ पे असातिज़ा का एक किरदार होता है। डिसलेक्सिया के बारे में बताइए, क्योंकि ज़्यादातर ये जो प्रॉब्लम है वो टीचर्स की तरफ से ही आता है, बताया जाता है कि जी बच्चा जो है आपका लिखता गलत है या you know like related उसके जो कंसर्न्स।
या इस टाइप के प्रॉब्लम। ठीक, अच्छा, एक्चुअली जो डिसलेक्सिया भी है ना, ये एक लर्निंग डिफ़िकल्टी है। लर्निंग डिफ़िकल्टी होना बड़ी आम सी बात है। हमारे यहाँ लोग बहुत परेशान हो जाते हैं कि मेरे बच्चे को कुछ भी नहीं है। बच्चा बहुत इंटेलिजेंट होता है मोस्ट ऑफ द टाइम, या अबव एवरेज आईक्यू का भी होता है, एंड येट डिसलेक्सिया या डिस्ग्राफिया या ADHD हो सकता है। अब डिसलेक्सिया क्या होता है कि उसमें बच्चे, इट्स अ रीडिंग इम्पेयरमेंट, कि बच्चे को ए बी सी डी तो पढ़ लिया बट उनकी साउंड्स नहीं करनी आ रही, फोनिक्स भी आ गई, एबेकस जो साउंड्स भी कर ली बट उनको साउंड्स को जोड़ना नहीं आ रहा। अगेन ये एक लर्निंग डिफ़िकल्टी है, आपकी इंटेलिजेंस वही है, पर्सनैलिटी अच्छी है, आप अच्छे बच्चे भी हो, सब कुछ भी है, लेकिन आपको स्ट्रगल करनी है रीडिंग के साथ। जब रीडिंग में ही स्ट्रगल हो रही है सो आपको उसको समझना तो बहुत दूर की बात है ना, जो कॉम्प्रिहेंशन आ जाती है। तो इसीलिए आपने सही कहा, ये चीज़ें school में आइडेंटिफाई होती हैं बिकॉज़ ये चीज़ें school में आती हैं। अर्ली ईयर्स में कुछ मैं कहूँगी आजकल मदर्स भी बहुत कंसर्नड हैं, पढ़ी लिखी भी हैं बच्चियाँ, ख़ुद भी बहुत देख के आ रही हैं। So most of the times ये होता है कि टीचर्स, पेरेंट्स घर पे भी देख लेते हैं कि शौक से सिखा रहे थे वो बी को डी और डी को बी करते हैं, या हाँ ई को उल्टा लिखते हैं, थ्री को यूँ लिखते हैं।
ई उल्टा लिख दिया।
सो वो बच्चा अपना नाम टोटल उल्टा लिखेंगे। अगर नाम हिबा है तो बी आई और टोटल रिवर्सल में चीज़ें जाती। सो ये घर में आइडेंटिफाई होती हैं, लेकिन पेरेंट्स कहते हैं अर्ली एज, होती भी अर्ली एज है, कुछ बच्चे निकल जाते हैं विदाउट थेरेपी निकल जाते हैं कुछ बच्चे, बट अगर वो चीज़ें नर्सरी प्रेप तक प्रिवेल करती हैं मीन्स के दैट्स अलार्मिंग, उसका कुछ करने की ज़रूरत। तो यहाँ साथ साथ बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो काम कर रहे हैं, बता रहे हैं, देख रहे हैं, एंड दे आर सीइंग कि क्लास के ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट्स ने तो काम कर लिया, बी सीधा भी लिख दिया, साउंड्स भी आ गई, रीडिंग शॉर्ट जो रीडर्स होते हैं उनके पे भी बच्चे आ गए, डिक्टेशन जो स्टार्ट हो गई कैट रैट बैट वाली, बच्चे ने वो भी कर लिया। सो एक बच्चा जो नहीं कर रहा उसके ऊपर अर्ली एज में पकड़ लें। अर्ली एज से मुराद है ये जो इन क्लासेस के अंदर फोर फाइव सिक्स ईयर्स का बच्चा अगर आप पकड़ लेंगे रेमेडी हो जाती है। एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि अगेन पेरेंट्स का जो यहाँ प्ले करता है डिनाइल का, कितना छोटा है, बड़ा होगा कर लेगा, कहाँ कौन सी पीएचडी कर रहे हैं, आजकल तो school वाले ऐसे ही कर रहे हैं।
हम्म कौन सा पीएचडी कर रहा है,
लेकिन आजकल वो प्रॉब्लम्स भी तो बढ़ गए हैं, ये हमारे टाइम वाली चीज़ नहीं है, प्रॉब्लम्स भी बढ़ गए हैं। जैसे सिंपल एग्जांपल मैं देती हूँ, हमारे ज़माने में एक दो तीन वैक्सीनेशंस लगती थी, अब there is a list of vaccination जो बच्चे को पैदा होते ही लगती हैं, और अब कोविड की भी कोई लग, लगती होगी आजकल न्यूली बॉर्न को, I am not sure, but लगनी शुरू हो जाएगी। उसी तरह से जो ये प्रॉब्लम्स है ना, डिसलेक्सिया, डिस्ग्राफिया, ADHD, ये चीज़ें भी बढ़ गई हैं। ऑटिज़म बहुत कॉमन हो गया है, ये चीज़ें भी बहुत ज़्यादा बढ़ना बढ़ गई हैं, इसलिए इसी तरह से इनको पकड़ना भी ज़रूरी है। तो अगर school या टीचर आइडेंटिफाई कर देगी तो पेरेंट इसको डिनाइल में ना जाएं कि नहीं मेरे बच्चे को कुछ नहीं है, हाँ, बाय द टाइम बच्चा फोर्थ फिफ्थ क्लास में होता है, ये उसका चौथा school है, ये उसका पांचवा school चेंज कर दिया, school इतनी फ़ीस तो ले लेता है बट school काम कुछ नहीं कर रहा।
किसी दूसरे school में डाल दो, टीचर्स अच्छी नहीं है,
तो ना से कि थोड़ा सा आप भी तो देखो कि बच्चा क्यों नहीं चल रहा, बाकी बच्चे एक ही school में, हाँ वो तो वहीं पे ही हैं, हाँ नहीं नहीं ये तो बस है ही ऐसा ना, इसके तो बाप ने बिगाड़ दिया या माँ ध्यान नहीं देती या कोई और रीज़न निकाल लेंगे, या स्क्रीन टाइम, और स्क्रीन टाइम से बच्चे, ये सब प्रॉब्लम्स जो मैं कह रही हूँ, स्क्रीन टाइम इन सबको इंटू टू कर देता है, एग्रीवेट हो रही हैं, कंट्रोल्ड, बहुत कंट्रोल करना है।
तो that has to be, उसको आपको कंट्रोल करना पड़ेगा। बहुत से school ऐसे भी हैं जहाँ पे आ, उनके school के अंदर भी उन्होंने स्पेशल टीचर्स या साइकोलॉजिस्ट, साइकेट्रिस्ट एट टाइम रखे होते हैं जो वो बच्चे को असेस करते रहते हैं, which is a good sign कि आप अपने स्टूडेंट्स को पहचान रहे हैं और फिर वो ख़ुद हेल्प भी करते हैं और बताते भी हैं।
हम्म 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 very good sign. हम्म
अच्छा सब जब लर्निंग डिफ़िकल्टीज़ हैं जो कि आइडेंटिफाई हो गई और टीचर्स को भी पता चल गया और पेरेंट्स को भी जो है वो उसके बारे में आगाही दे दी, तो ऑटिज़म जो है उसके ऊपर किस तरह से उसको टैकल किया जाए? क्या हेल्प एंड सपोर्ट होती है या मिलनी चाहिए या लोगों को लेनी चाहिए?
अच्छा, वो ऑटिज़म काफ़ी लोगों के लिए बहुत नई चीज़ है। डिसलेक्सिया में फिर भी कुछ अवेयरनेस थी, ऑटिज़म में अब तो आ गई है। आई थिंक पाकिस्तान में फ़र्स्ट टाइम जब मैंने सुना था 1996 में फ़र्स्ट चाइल्ड देखा था जो ऑटिज़म जिसको था, और हम स्टूडेंट्स पढ़ के भी निकल आए थे और हमारे लिए था ये तो बुक्स में पढ़ा, ये हो, होती क्या चीज़ है। सो ऑटिज़म जो है ना इतना ज़्यादा बढ़ गया है ऑल ओवर द वर्ल्ड, और पाकिस्तान में भी है कि it's it has gone up to a very higher level, बहुत अलार्मिंग नंबर हो गया इसका। ऑटिज़म का जो है ना ये usually around 18 months of age detection हो जाती है वो पेरेंट्स का, उसमें school की नहीं बात आती, बिकॉज वो बच ऑटिज़म में बच्चे का ना आपकी कम्युनिकेशन बहुत इफ़ेक्टेड होती है, आपकी सोशल इंटरेक्शन होती हैं इतना ज़्यादा कि बच्चा अपनी माँ को भी हग नहीं करता, बच्चा अपनी माँ को भी स्माइल, सोशल स्माइल पास करते हैं। एक माँ को बच्चा देख के हंसता है, वो स्माइल पास नहीं करते, बच्चा रिलेट नहीं करता, बच्चे के सेंसरी इश्यूज इतने होते हैं कि कोई गोद में उठा ले, हग कर ले, बच्चे को पसंद नहीं आते, रोना धोना। And most of the times parents तो ऑब्वियसली हर कोई साइकोलॉजिस्ट नहीं है, तो बहुत समझदार होने के बावजूद समझ नहीं आता कि ये है क्या। सो सोशल इश्यूज़, उसमें सोशल इंटरेक्शन इफ़ेक्टेड है, आपकी लैंग्वेज मोस्टली नॉन वर्बल भी होते हैं, कुछ बच्चे हैं जो वर्बल भी होते हैं।
सो वो तो डिटेक्शन घर में अर्ली ईयर्स में 18 मंथ्स प्लस पे दिखना शुरू हो जाती हैं।
तो फिर इलाज भी शुरू हो जाता है, हो जाना चाहिए
इलाज हो जाना चाहिए। ऑटिज़म के लिए दुनिया भर में रिसर्च जो है वो मेजरली इस चीज़ पे फोकस कर रही है, early intervention, early detection, early intervention. And हमने ख़ुद रिजल्ट्स देखे हैं। मैंने ख़ुद जब कोविड के डेज़ में फ़्लाइट्स बंद हो गई, जो जो जहाँ थे फंस गए लोग, सो यूएसए से एक family आई थी, वो 18 मंथ्स का बच्चा था और यूएसए से डायग्नोज होके आया था ऑटिज़म के साथ। अच्छा, ये भी थोड़ा सा मिथ चलता है कि थ्री इयर्स से पहले डायग्नोसिस नहीं देना। थ्री इयर्स तक तो एज गुजर गई होती है और अब सब रिसर्चेस और नए टेस्ट भी कह रहे हैं कि डायग्नोस हो जाता है। तो बच्चे आ गए, फादर चले गए, मदर और बच्चा यहाँ फंस गए। सिक्स मंथ्स के लिए वो थेरेपी पे आते रहे हमारे पास। सिक्स मंथ्स थेरेपी के बाद जब वो जा रहे थे, उसको जब हमने दोबारा से रीअसेस किया, he has had no sign of autism. उसमें वो बोल रहा था, सोशल स्माइल थी, इंटरेक्शन थी, जो उसके कोई जो स्टिमिंग और जो ऑटिज़म के जो फिक्सेटेड बिहेवियर और ये फिंगर प्ले इस टाइप की चीज़ें हैं ना, सब सेटल था। एंड that the major उसमें क्रेडिट इज़ उसकी यंग एज थी,
कि जितना यंगर एज में आप
younger age and right right mode of therapy, direction भी सही हो थेरेपी की। ऑटिज़म में आपको behaviour, sensory issues and speech, ये तीन चीज़ें हैं जिन पे मेजरली काम करना है।
क्या जी, स्टेमरिंग जो बच्चे करते हैं, हकलाते हैं, वो भी ऑटिज़म का नहीं?
हम्म हम्म। नहीं नहीं, स्टेमरिंग तो एक स्पीच डिसऑर्डर है, स्पीच डिसऑर्डर है वो तो। अच्छा, वो चीज़ है जो सदियों से है, उसको लोग पहचानते हैं क्योंकि वो दिखता है ना।
But then it affects the child so badly, क्योंकि बच्चों का मजाक उड़ाया जाता है, ये हकलाता है, ये उसको, हाँ, उसकी सेल्फ स्टीम।
हाँ, सेल्फ एस्टीम, हाँ,
तो पेरेंट्स क्या करें?
उसमें भी पेरेंट्स का बहुत रोल है कि आप स्पीच थेरेपिस्ट को दिखाओ, थेरेपी लो, हर चीज़ का ट्रीटमेंट, बिकॉज हम चाइल्ड इश्यूज़ की ही बात कर रहे हैं, हर चीज़ का एंड आके ख़त्म होता है early intervention. Stammering early age में आप करवा लो, आपकी स्टेमरिंग बहुत इम्प्रूव हो जाती है। स्टेमरिंग इतना मेजर इशू है ही नहीं, बहुत वरीसम नहीं है। इसका ज़्यादा इफेक्ट इसकी पर्सनैलिटी पे आता है, जो आप कह रही हैं ना, सेल्फ एस्टीम, या बच्चा क्वाइट हो जाएगा, पार्टिसिपेट नहीं करेगा, फ्रेंड्स नहीं बनाएगा, सोशलाइज नहीं करेगा, क्लास में इनिशिएटिव नहीं लेगा आंसर करने के लिए, कि जूली ना इसमें कोई ना कोई साउंड्स होती हैं इसमें आप करते हो शो सो या ट ड वाली, हर एक ही अपनी है, तो वो ऐसी चीज़ों से इतना डर के बच्चा पीछे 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 हटता चला जाएगा। बट आप करा लो, बच्चे इतने सक्सेसफुल पता भी नहीं चलता। और it has nothing to do with your IQ और performance. You you may be a high achiever and yet have stammering. So early early आप इसकी एक्सरसाइजेस कर लो, घर में करवाओ साथ में सीख के, ठीक हो जाता है।
अच्छा, स्टैमरिंग में और जो छोटे बच्चे जब होते हैं वो बात करते हैं जिसको हम तोतलापन कहते हैं, तो उस वक़्त तो बड़े प्यारे लगते हैं और बाद में फिर वो जब तोतलाना ज़्यादा शुरू हो जाता है तो फिर परेशानी लगती है।
हम्म हम्म
तो how do we tackle that और द पेरेंट्स? मुझे याद है हमारे कज़न थे तो वो बहुत ज़्यादा स्टैमर करता था, तो उसको किसी ने आ, किसी उसको किसी ने क्या, I am sure कि उनके पेरेंट्स को सजेस्ट किया कि छोटा सा आ, लोहे का टुकड़ा या लेड का टुकड़ा ज़बान के नीचे रख लो और वो उससे काफ़ी सही हो जाएगा।
हम्म
Now that was so dangerous you know कि आप मुंह पर, मगर वो बेचारे ने रखा होगा, अभी तक वैसे ही है,
एग्जैक्टली इसीलिए ऐसा रह गया।
हाँ।
अच्छा नहीं, ये जो तोतलापन है ना, ये ये आर्टिकुलेशन डिसऑर्डर है। कुछ बच्चे करते हैं जब वो बोलना स्टार्ट करते हैं, बैबलिंग से निकल के स्पीच पे आ रहे होते हैं, तो वो नेचुरली एक साउंड होती है जो जो बच्चा क्लियर नहीं होती या तोतला की स्टाइल में बोल रहे हैं, बट वो स्टेज गुजर जाती है विद इन मंथ्स। अगर वो उससे, और बहुत क्यूट लगते हैं बच्चे, यहाँ तक कि बड़े भी वैसे ही बोलते हैं उसी तरह से बोल, फिश को टिश देखो टिश आई टिश, वो टिश ही रह जाती है। तो एक आम बच्चे के लिए it should not exceed for more than two to three months. वो पास डेवलपमेंटल स्टेजेस है ना, फाइव इयर्स की एज तक बहुत फास्ट डेवलपमेंट है ब्रेन की, हर इंसान के, हर बच्चे की। सो वो अगर एक्सीड कर रहा है दो तीन महीने से ऊपर भी वही तोतलापन, एंड और आगे जा रहे हैं, चलें छः महीने तक भी करना शुरू हो गया, देन दैट्स अलार्मिंग. उसको भी करेक्शन चाहिए जैसे स्टैमरिंग को चाहिए। स्टैमरिंग में आप रुक रुक के बोलते हो, हकलाते हो। आर्टिकुलेशन डिसऑर्डर या जिसको ये आप बोल रहे हैं हकलाना, सॉरी तोतलापन, तोतलेपन के अंदर आपने वर्ड्स की सब्स्टिट्यूशन हो रही है। फिश फ को ट कर दी, रोटी को तोती खानी है, पानी पीने नहीं, मम पीनी है, मानी मीनी है, तो वो क्यूट तो लगता है, बट वो क्यूट नहीं लगता जब एक एज आ जाती है ज़्यादा। अब ग्रेड वन का बच्चा अगर यूं करके बोल रहा है तो वो बहुत रिडिकुलस लगता है। तो उसी तरह वो भी सेल्फ एस्टीम पे इफेक्ट करता है। पहले करेक्शन कर लें खुद से, नहीं हो रहा तो स्पीच थेरेपिस्ट पे लेके जाएं।
सो हमारे मुल्क में अब क्योंकि बच्चियाँ या या यंग पेरेंट्स जो हैं वो बड़े कॉन्शियस हैं, ठीक है, अपने बच्चों के हिसाब से, और वो चाहते हैं कि वो किसी अच्छे साइकोलॉजिस्ट के पास जाएं, किसी अच्छे Clinical Psychologist के पास जाएं, बट हम लैक करते हैं ना।
हम्म हम्म हम हम लैक करते हैं। अब अभी तो काफ़ी लोग आ रहे हैं, अनफॉर्चुनेटली यूनिवर्सिटीज़ बहुत खुल गई हैं जो कि सिर्फ डिग्रीज़ दे रही हैं। क्योंकि जब जब बच्चे आते हैं या जिनको हम इंटरव्यू मैं करती हूँ, नॉलेज नहीं होता बट Clinical Psychologist का टैग लगा होता है, तो मैं पेरेंट्स को ये ज़रूर कहती हूँ कि आप ना उनकी आप डिग्रीज चेक करो कौन कहाँ से क्वालिफाइड है।
सो, आज भी अगर पाकिस्तान के अंदर देखें हर कोई तो बाहर जाके पढ़ नहीं रहा। पंजाब यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स जो हैं वो बहुत बेहतर हैं। हमारे एफसी कॉलेज के स्टूडेंट्स बी एन यू के ये कुछ हैं जिनके बच्चे कुछ पढ़ के आ रहे हैं। सो, आप ज़रूर पूछो कि साइकोलॉजिस्ट जो है वो कितनी उसकी नॉलेज है कितना पढ़ा हुआ है कितना वर्क एक्सपीरियंस है एंड then लेके जाएं। हर एक के पास जा जा के अपने बच्चे को तसल्ली के लिए वो ना करें क्योंकि कितनी मर्तबा बच्चे आते हैं जिनका साइकोलॉजिस्ट ने कहा होता है कुछ भी नहीं है ऑटिज़म भी नहीं है कोई स्पीच डिसऑर्डर भी नहीं है और बच्चा नौ साल का हो गया होता है। सो वो दैट्स लेट वो यही ये बहुत ज़्यादा इनकॉम्पिटेंसी है और लैक ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
तो ये तो इनकॉम्पिटेंसी हुई उस प्रोफेशनलिज्म की। हम्म हम्म तो आप क्यों बनी Clinical Psychologist?
मुझे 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 लगता है मैं मैं बचपन से I was a very sensitive child. मुझे हम हम लोग पांच बहन भाई हैं तो ज़ाहिर पांच जब हैं तो मैं सेकंड लास्ट पे हूँ तो बड़े वाले भी हैं छोटे वाले भी। तो हम मैं शुरू से मुझे आज भी चीज़ें याद हैं कि मैं बड़ा सेंसिटिवली चीज़ों को फील करती थी ऑब्ज़र्व करती थी।
ऑब्जर्व
सो, मेरे मुझे याद है कुछ क्लास फेलोज थे जिनको ये लर्निंग डिफ़िकल्टीज़ थी इतनी आइडेंटिफाइड नहीं थी बट वो टीचर्स जैसे उनको सबके सामने डांट रही होती थी तो दिल को लगता था कि ये क्या है मैं क्या ना कर दूँगा।
थी।
मैं अभी भी रिकॉल करके सोचती हूँ बचपन से एक दादी अंदर थी शायद वो एक माँ जो थी ना बचपन से एक माँ मेरे में शायद I was born with with that माँ इनसाइड मी।
<laughs>
सो वो तो वो मुझे फील होता था वो चीज़ें कि कुछ करना है कुछ करना है।
ओह, स्वीट।
I always have had it कि कुछ कर दो इन बच्चों के लिए कि ये लो फील ना करें या इनको क्रिटिसिज्म ना मिले बिकॉज वो बच्चे फिर रोते भी थे बुरा भी फील करते थे या ऑन द कॉन्ट्ररी एग्रेसिव हो जाते हैं अगर ट्रीटमेंट अच्छा नहीं मिल रहा पेरेंट्स से understanding if you are not being understood by your parents और टीचर्स। कुछ बच्चे तो सबमिसिव होते हैं कुछ बच्चे एग्रेसिव हो जाते हैं। तो ये एग्रेसिव होते हैं वो तो फिर आपको पता आपको इस माशरे में आज कितने लोग फिर रहे हैं जो कितने एग्रेसिव हैं।
बहुत पर्सनैलिटी। हम्म हम्म
सो उसकी उसकी बेस चाइल्डहुड में है।
क्या डाइट इसकी कोई वजह हो सकती है कि आपकी डाइट की वजह से बहुत से प्रॉब्लम्स आते हैं?
डाइट की वजह से प्रॉब्लम्स आ जाते हैं।
जैसे सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ कि वो कहते हैं जी चिकन के अंदर अब इतनी वो लोग हार्मोन्स मिला देते हैं और उसकी वजह से जो हम खा रहे होते हैं तो हमारे अंदर भी गड़बड़ हो जाती है।
फिज़िकल हेल्थ पे आ आ जाते हैं फिज़िकल हेल्थ पे आ जाती होंगी चीज़ें बट ये कंडीशंस जिनकी अभी हमने बात की ना these are the conditions that you born with.
आता होगा चिकन और इन हार्मोन्स का प्रेगनेंसी में माँ भी वो खा रही है तो बच्चों की भी हेल्थ पे इफ़ेक्ट तो आएगा, इफ़ेक्ट तो होगा, इफ़ेक्ट आएगा, उसके साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट्स लेटर ऑन आते हैं या इमोशनल इफ़ेक्ट्स लेटर ऑन आते हैं। लेकिन डाइट, अगर एक बच्चे को ADHD है तो उसको मीठा, chocolate, cola drink, fizzy drinks, ये सब कुछ जहर हैं। एक आप देख एक्सपेरिमेंट करें, अगर घर में नेबर्स में कोई बच्चे हैं, एक कैंडी या एक चॉकलेट देते हैं इतनी सी भी, आपको एकदम में छत पे नज़र आएगा बच्चा, तो इतना स्ट्रॉन्ग इफेक्ट होता है। सिमिलरली डिसलेक्सिया वगैरह इन चीज़ों के साथ में भी अगर कोई हैं, आप हेल्दी डाइट दोगे तो बच्चा will at least feel physically strong.
बच्चा क्या हेल्दी में मुर्गी हम नहीं खा सकते, यू नो गोश्त जो है वो भी कुछ गड़बड़ हो गया है।
देसी मुर्गी, हाँ ये तो है।
So but the organic food would definitely help.
आपका food, हाँ हाँ हाँ, वो वो तो वो तो सब पे ही आ रहा है, अब हम सब गुजर रहे हैं उससे।
Has been a very informative you know topic and I hope कि हम सब लोग जो है इसमें से कुछ ना कुछ सीख सकें और parents specially, and
So yes,
the role of a clinical psychologist is very important as soon as छोटा बच्चा या बच्ची जो है वो उसके माँ बाप कोई चीज़ ऐसी महसूस करते हैं। I mean there is no harm.
definitely there is no harm, there is no harm.
तो what you would be your you know message to the parents?
मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी पेरेंट्स को कि अगर थोड़ी सी भी कोई चीज़ अलार्मिंग लग रही है उसको इग्नोर ना करें, डिनाइल में ना जाएं, ब्लेम शिफ्टिंग में ना जाएं कि मेरे ससुराल से स्ट्रेस बहुत था इसलिए ये ऐसा हो गया, या हस्बैंड हमारे मोस्टली कहते हैं नाइन्टी परसेंट हस्बैंड्स कहते हैं कि माँ की वजह से, बीवी की वजह से बच्चा ख़राब पैदा हो गया है और ये भी ध्यान नहीं देती है। सो फैमिलीज़ के लिए भी मैसेज है कि इट्स नॉट मदर्स फॉल्ट कि बच्चा अगर किसी तरह से कंडीशन के साथ पैदा हुआ है, और अगर हो गया तो कलेक्टिवली मिल के बच्चे को बेहतरी की तरफ लेके जाएं, डिनाइल में ना जाएं, एक्सेप्ट करें प्रॉब्लम को, आ, देख लेंगे, पकड़ लेंगे, आराम आ जाएगा।
Thank you so much, बहुत शुक्रिया।
Thank you.
क्या आप जानते हैं कि ये सब कुछ आपके तआवुन से ही मुमकिन हो सका है? अपनी ज़कात और अतियात Depilex स्माइल अगेन फाउंडेशन को दें ताकि ये मुस्कुराहटें यूं ही बिखरती रहें।